चीटियां सीधी रेखा में क्यूं चलती हैं? आज हम ये जानेंगे तो चलिए चलते हैं चीटियां बहुत बड़ी कालोनी में रहती हैं और बहुत संगठित हैं जब एक चीटि को कुछ बोजन मिलता है तो वे उसका एक चोटा टोड़ा चुनती है और लोटते समय वे निसान के साथ फेरमोन नामक करसायने के चोड़ती जाती है प्रते कालोनी में फेरमोन का एक अ असानी से एवपरेट हो जाता है तो हर चीटी जो बोजन ले जा रही है और कॉलोनिय में बापस आ रही है अत्रिक्त फेरमों चोड़ती है ताकि इसके पीछे की अन्र चीटियां गंद का पालन कर सके और अपनी कालोनिय में लोट सके जैसे ही चीटियों को गंद का पता चलत करने के लिए ऐसा करते हैं जब दो चीटें टकराती हैं तो वे एक दूसरे के फेरमों को सुंगती है जदी फेरमों कोलोनिय से समद्द नहीं है तो वे बाहरी बक्ति पर हमला भी किया जा सकता है